BMW कार बनाने से पहले fighter jets के engine बनाती थी और अगर Germany World War 1 नहीं आता तो शायद BMW कभी एक कार company नहीं बनती 1918 में Germany को World War 1 हारने के बाद एक agreement sign करना पड़ा जिसके according उनकी country में कोई भी fighter plane नहीं बना सकता था और इस कारण BMW को survive करने के लिए अपने business को change करना पड़ा 1923 में BMW ने अपनी first motorcycle R32 बनाई और 1928 में अपनी first car बनाई BMW ने आगे चलके इतनी अच्छी cars बनाई कि वो एक leading car company बन गई आज BMW करीब 4 लाग करोर की car company है पर उनका logo आज भी एक plane के गुमते हुए propeller को represent करता है business marketing videos के लिए मुझे follow करे